नमस्कार दोस्तों वेलकम टू दे गुद्धाती चैस्टोन आज आज आउ टू प्ले अगिंस इपोर मतलब इपोर से कैसे खिला जाए उसके बारे में हम लोग डिसकस कर रहे हैं यह मेरा पार्ट ध्री मतलब तीसरा वीडियो है इपोर आपको मैंने रूई लोपेज खिलना सिखाया है और उसी के बारे में आगे भी हम डिसकस करेंगे और उसके बाद जब हमारे पूरा चैप्टर खतम होगा तो मैं इसके बाद का चैप्टर आपको कैरोकान डिफेंस के बारे में बताने वाना इसलिए चैनल को सब्स्राइब करके रखे एक भी वीडियो मिस नहीं हुए चलिए शुरू करते हैं आज का जो पहले 6 मूव दोस्तों मार्शल एक बहुत सारे लोगों ने नाम सुना होगा E4, E5, Nf3, Nc6, BB5, रुई लोपेज में ही मार्शल एक इन्वल्व है A6, B7, A4, Nf6, Castle, Black खिलेगा B7, Rook E1 हला कि हम मार्शल एक टेक के बार में इसके बार में बताऊंगा पहले हम ये 6 मूव कम्प्लेट करते हैं उसमें सबसे पहले ये 6 मूव, वाइट का 6 मूव, Rook E1 उसके बाद Black के पास चॉइस है, एक चॉइस है आवरबाक सिस्टम यानि D6 दूसरी चॉइस है इसके बाद का चैप्टर, कलब, D6, C3 फिर हैक्टर सिस्टम, जिसमें D6 के बदले B5 एंटी मार्शल सिस्टम, इसमें भी B5 ओके, वन बाइवन सारे मूँ देखेंगे, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर आवरबाक सिस्टम देखते पहले, ब्लैक अगर यहाँ पर D6 के बदले, यहाँ पर D6 के बदले, यहाँ पर C3 भी कर सकते हैं मेरे सबसे C3 ज्यादा बेश्टे, यहाँ पर ब्लैक करेंगा शॉट कैसल, उसके बाद आप सेंटर कंट्रोल के लिए D4 पर सकते हैं अब ब्लैक के लेगा B5, यहाँ पर आपको B2 लाना है, B3 नहीं, B2 ताकि H7 पर X-ray attack रहेगा यहाँ पर ब्लैक रिप्लाई देगा विशब G4, अब आपको करना है D5, नाइट A5, देखो विशब B3 होता है तो हमें वापस एक मूँ वेस्ट करने होती, इसलिए विशब C2 और यहाँ पर आपको खेलना है, नाइट B2 और इस तरीके से बहुत ही बढ़िया पोजिशन स आप खेल सकते हैं, C3 कैसल के बढ़ले भी G4, फोड़ा सा मूँ चेंज कर देते हैं, अगर ब्लैक का, यहाँ पर हमने C3 किया, चलो यहाँ ब्लैक कैसल के बढ़ले भी सब G4 करता है, पहले यह, तो यहाँ पर आपको D3 करना है, तो कि नाइट D2 का हमारा प्लानिंग है, ब बीडी तो, और उसके बाद यहाँ पर अटेक करता है, यहाँ पर आपको खेलना है, नाइट F1, रुक G8, इस प्रकार के भी अटेक और सारी गेम में हुए है, इसलिए मैं आपको बताता हूँ, इसके परफेक्ट मूँ, इसके बाद नाइट D3, और यहाँ पर आप बहुत सकते हो, इसके आपको सकती है, अगर मूँ होता है, अंतर कि आपको से यहाँ रुदिधाятся, यहाँ पर विद तर यहाँ इसलिए और लिए छल गाम में हूं, इसलिए खैंको बताता हूँ, अब आप यहां पर यहां पर आपको सिंपल बिश्ब बीचरी करना है नहीं ब्लैक नहीं यहां पर डिश्ब नहीं किया है डायरेक्ट बीचर्ट आप अब यहां पर खेलेगा भीचरी सेवन अब आपको दीफोर करना है सेंटर कंट्रोल नाईट टेक्स दीफोर और यहां एक ब्रिलियंट साकरिफाइज विश्ब एफ सेवन आप्टर किंग टेक्स F7 तो 95 तो किंग टेक्स F7 अगर ब्लैक नहीं करता है तो दूसरा ओप्षन है किंग F8 और यहां भी आपके पास 95 चॉइस है कुछ ही स्टार्टिंग में आपको यहां सेक्रिफाइस के मूँ मिल रहे देखो चलिए अब मैं आपको दिखाऊंगा एंटी मार्शल आरी वन दी फाइव बीबी थ्री और यहां पर ब्लैक कैसल करता है बीबी स्यावन के बदने ब्लैक करता है कैसल तो यहां एंटी मार्शल खेलेंगे है क्योंकि कुछ शीथरी एगर तो मार्शल एटएक में चल्ट हो जाती है इन को आपर हम खेलेंगे एंटी मार्शल किसी ब्लैक को मार्शल हेटक नहीं करने देना है तो आपको एसी करके खेलना होगा ब्लैक रिप्लाई देगा D5 उसके बाद E takes D5 नाइट takes D5 नाइट takes E5 नाइट takes E5 रुक takes E5 अब नाइट पर दू अटेक है इसका बेस चोई से C6 और यहाँ पर आपको पहले से ही आरी बना जाना है बिशब D6 के बाद मार्शल अटेक में QS4 की threat रहती है इसलिए पहले बिशब D6 आने से पहले आपको आरी बन कर देना है ब्लैक रिप्लाई देगा BD6 और यहाँ पर आपको D4 आपको QS4 और यहाँ आपको खेलना है QD कम्प्लेट डिफेंस हो गया है और सिंपल एक पॉन आप खेल के करके आप खेल सकते हो इस मार्शल अटेक में ब्लैक आपको एक पॉन सेक्रिफाइस करके खेलना चाता है क्योंकि उसे अटेक ज़्यादा मिलता है लेकिन इस अटेक में ज़्यादा कोई दम नहीं है चलिए S3 में रिप्लाई में मार्शल एक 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 जब आप खेलते हो S3 के रिप्लाई में B7 अगर पहले से ब्लैक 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 करना है उसके बाद सिम्पल ब्लैक खेलेगा H6 यह सिम्पल गेम हो जाएगी C3 यहाँ पर खेलेगा ब्लैक D6 C3 यह भी सबको डिफेंट करता है यहाँ पर आपको खेलना है नाइट भी D2 R E8 ब्लैक विल प्ले नाइट F1 नाइट का मैनोरिंग इस गेम में बहुत बढ़िया होता है नाइट G3 या नाइट E3 दोनों साइड आपका ब्लैक ब्लैक भी सब एफेट कहलेगा तो इस पोजिशन में आप दोनों साइड से खेल सकते हैं नेक्स वीडियो में आपको मैं बताऊँगा तो चैरेस वेरेशन और उसके पाद ओके चल यहां पर कैरेस वेरेशन आज ही में दिखा देता हूं क्योंकि मुझे और भी एक वीडियो बनाना है इसके बाद नया नया चैप्टर मतलब कैरोकान डिफेंस तो नेक्स वीडियो में आप देखो कैरोकान डिफेंस आउ टू प्ले अगेंस कैरोकान उसकी पूरी सीरीज में बनाऊंगा जैसे हमने रुई लोपेश की सीरीज बनाई है तो चलिए यहां शुरू करते हैं कैरेस अटेक में e4 e5 black knight c6 rooting move है सारे a6 bishop a4 knight f6 castle bishop e7 c1 re1 black immediate attack on b5 bishop b3 और यहां पर d6 यहां आपको खिलना है c3 black करेगा short castle h3 anti-martial ही होगा knight a5 इसे कहते हैं कहरेस अटेक जो आपके bishop पर अटेक करके c5 खेलते हैं यह structure होता है black का बहुत ही strong तो knight a5 के reply में आपको bishop c2 खेलना है क्योंकि यह bishop हमारा बहुत ही powerful रहेगा इस गेम में इसलिए हम देना नहीं चाहेंगे black up c5 करेगा तो यहां आपको खिलना है center break d black reply देगा knight d7 knight bd2 bishop f6 के reply में आपको खिलना है knight f1 इस इतने मुह के बाद देखो bishop f6 अगर black खिला तो knight f1 और re8 अगर black खिल रहा है तो भी आपको खिलना है knight f तो दोस्तों यह थी हमारी रुई लोपेज की पूरी series और यह तीनो तीन वीडियो आप देख लिजे part 1, part 2 और part 3 तो e4, e5, knight f3, knight c6, bb5 वाले सारे variation आपको यह तीनो वीडियो में मिल जाएंगे और मेरा अगला वीडियो हुगा कैरोकान defense, how to play against कैरोकान हम e4 खेलेंगे कैरोकान player को कैसे हराया जाए उसके बारे में मैं deep में discuss करूँगा जल ही मिलेंगे, जैहिन, जैगुटा